नमस्ते प्रियजनों, RightView Astro चैनल पर आपका स्वागत है। आपके लिए अप्रैल 2022 ज्योतिष अनुसार कैसा रहेगा, अप्रैल में आप क्या अनुभव करोगे, इसकी चर्चा इस वीडियो में होगी। इसमें सभी ग्रहों के गोचर का प्रमुख फल और अंत में अप्रैल 2022 की आपकी राशि अनुसार शुभ अशुभ तारीख आप जान सकते हैं। अप्रैल 2022 सभी के जीवन में परिवर्तन लाने वाला है, क्योंकि इस महीने में सभी ग्रह राशि परिवर्तन करने वाले हैं। इसलिए पहले सभी ग्रहों के राशि परिवर्तन की तारीख जान लेते हैं। 7 अप्रैल को मंगल का राशि परिवर्तन मकर राशि से कुंभ राशि में होगा। इसके बाद अगले ही दिन 8 अप्रैल को बुध मीन राशि से निकलकर मेष राशि में प्रवेश करेंगे और बाद में 24 तारीख को बुध का राशि परिवर्तन वृषभ राशि में होगा। 12 तारीख को राहु केतु का राशि परिवर्तन होगा। राहु वृषभ राशि से निकलकर मेष राशि में प्रवेश करेंगे तो केतु वृश्चिक राशि से निकलकर तुला राशि में प्रवेश करेंगे। इसके अगले ही दिन मतलब 13 अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि से निकलकर अपनी स्वराशि मीन राशि में प्रवेश करेंगे। उसके बाद 14 तारीख को सूर्यदेव मीन राशि से निकलकर अपनी उच्च राशि मेष राशि में प्रवेश करेंगे। 27 अप्रैल शुक्रदेव कुंभ राशि से निकलकर अपनी उच्च राशि मीन राशि में प्रवेश करेंगे। तो शनिदेव 29 अप्रैल को मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। अप्रैल में सिर्फ शनिदेव का गोचर यथावत रहेगा। इस तरह सभी ग्रहों के एक महीने में राशि परिवर्तन के कारण बदलाव सभी के जीवन में निश्चित होगा। अप्रैल 2022 में आपके जीवन में क्या बदलाव होगा ये इस वीडियो द्वारा आप जान सकते हैं। लेकिन राशिफल को अधिक सटीकता से समझने के लिए आपकी लग्न राशि और जन्म राशि ऐसे दोनों राशिफल अवश्य देखिए। अगर आपको अपनी राशि की जानकारी नहीं है, सिर्फ तभी आप अपनी नाम राशि अनुसार देख सकते हैं। 12 अप्रैल 2022 तक देवगुरु बृहस्पति का कुंभ राशि गोचर आपकी सिंह राशि से सप्तम भाव में जारी रहेगा। इसलिए 12 तारीख तक आपकी कोशिशें सफल होंगी, मान सम्मान बढ़ेगा और आमदनी में भी वृद्धि जारी रहेगी। आपके इच्छा अपेक्षाओं की पूर्ति होगी। दाम्पत्य जीवन में सुख शांति बनी रहेगी। 12 तारीख से पहले अच्छे प्रस्ताव आपको प्राप्त हो सकते हैं।
तेरह तारीख से देवगुरु आपके राशि से अष्टम भाव में प्रवेश करेंगे। देवगुरु के इस गोचर काल में आपको अचानक बड़ा धन लाभ होगा। जीवन बीमा के क्षेत्र से लाभ होगा। पैतृक संपत्ति प्राप्त होगी। घर परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। गुप्त विद्या प्राप्त हो सकती है। रिसर्च के क्षेत्र में उन्नति होगी। सिर्फ खर्चे बढ़ेंगे, लेकिन खर्चे व्यर्थ नहीं होंगे। इसके साथ ही किसी बड़े नुकसान की भी संभावना है। आर्थिक, धार्मिक या शिक्षण संस्था की ओर से कुछ समस्या हो सकती है। संपूर्ण अप्रैल में शनिदेव आपके राशि से षष्ठ भाव में गोचर जारी रखेंगे। शनिदेव के इस गोचर में आपकी क्षमताओं में वृद्धि होगी। शत्रु आपसे दूर ही रहेंगे और आप रोगों से मुक्त रहेंगे। पुरानी चीजों के या किराए के व्यवहार में आपको धन लाभ होगा। नौकरी में लाभ होगा। भाई बहन या पड़ोसियों से भी आपके रिश्तों में दूरियां बढ़ाएंगे। खर्चों पर नियंत्रण रहेगा। ग्यारह अप्रैल तक राहु वृषभ राशि में आपके राशि से कर्म भाव में रहने से आपके कार्यक्षेत्र में आपका प्रभाव जारी रहेगा। आपकी गलतियों के कारण व्यवसाय में दिक्कतें आएंगी। बारह तारीख से राहु आपके नवम भाव में गोचर करेंगे। इस गोचर में आपको प्रसिद्धि मिलेगी। दूर की यात्राओं पर जाना होगा। विदेश जाने का आपका सपना पूरा हो सकता है। धर्म के प्रति आपकी विचारधारा बदल सकती है। विद्यार्थियों के लिए यह गोचर काल कठिन रहेगा। ग्यारह अप्रैल तक केतु आपके चतुर्थ भाव में रहने से घर संसार की चिंता रहेगी। सुख शांति में कमी महसूस होगी। बारह तारीख से केतु आपके तृतीय भाव में गोचर करेंगे, इसलिए बारह तारीख के बाद आपको सफलता मिलेगी। आप यशस्वी होंगे। आपके जीवन में कुछ आकस्मिक बदलाव होंगे। भाई बहनों से, पड़ोसियों से भी मतभेद होंगे। अभी तक जो मैंने आपको देवगुरु बृहस्पति, राहु केतु और शनिदेव के राशिफल बताए, वो दीर्घकाल के लिए राशिफल की दिशा निश्चित करते हैं, पर मासिक राशिफल पर बाकी बचे ग्रहों का प्रभाव रहता है, इसलिए आगे का राशिफल ज्यादा महत्वपूर्ण है। ऐसे ही ज्योतिष शास्त्र के संदर्भ में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए मेरे इस RightView Astro चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबाइए। मेरे इस चैनल पर आप सही दृष्टिकोण से ज्योतिष ज्ञान प्राप्त कर सकते हो और साथ ही बिल्कुल सरल शब्दों में आसानी से सीख भी सकते हो। शुरू से अंत तक अवश्य देखिए। अगर आपको पसंद आए तो लाइक और कमेंट भी जरूर कीजिए। आपकी सिंह राशि वालों के लिए मासिक राशिफल पर सर्वाधिक प्रभाव आपके राशि स्वामी सूर्यदेव के गोचर का रहता है। तेरह तारीख तक सूर्यदेव आपके राशि से अष्टम भाव में रहने से आपको मान सम्मान में कमी महसूस होगी।
आपका आत्मबल डगमगाएगा, मन में भय लगा रहेगा, अस्वस्थता बनी रहेगी, चिड़चिड़ापन बढ़ेगा, वरिष्ठों की गैर मर्जी सहनी पड़ेगी। 14 तारीख को सूर्यदेव आपके राशि से भाग्य स्थान में गोचर करेंगे, इसलिए 14 तारीख के बाद आपको कहीं दूर की यात्रा पर जाना होगा। प्रियजनों से बिछड़ने के कारण आप उदास रहोगे। आपका पूरा फोकस अपनी प्रतिष्ठा सुधारने पर रहेगा। आप धार्मिक कार्यों का आयोजन कर सकते हैं। 7 अप्रैल तक बुध आपकी राशि से अष्टम भाव में रहेंगे, इसलिए 7 तारीख तक थोड़ा धन लाभ हो सकता है, लेकिन तनाव भी रहेगा। 8 तारीख से 23 तारीख तक बुध आपके भाग्य स्थान में गोचर करेंगे। इस कालखंड में यात्राओं के कारण धन लाभ होगा, लेकिन यात्राएं उदासी भरी रहेगी। इस कालखंड में आपको बदनाम करने की कोशिश होगी। आप पर झूठे आरोप लग सकते हैं। आपके कुछ काम रुक सकते हैं। अप्रैल के अंतिम सप्ताह में बुध आपके कर्मभाव में गोचर करेंगे। आपके रुके हुए काम पूर्ण होंगे। व्यवसाय से अच्छा धन लाभ होगा। व्यवसाय विस्तार के लिए आप अपने व्यवसाय में कुछ निवेश कर सकते हैं। आपकी बुद्धिमानी के चलते आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। 6 अप्रैल तक मंगल षष्ठ भाव से गोचर करेंगे, इसलिए अप्रैल के इस पहले सप्ताह में आप जोश में रहोगे। आपके शत्रु आपसे भयभीत रहेंगे। किसी भी संघर्ष में आपकी विजय निश्चित होगी। नौकरी में उन्नति होगी। 7 तारीख को मंगल आपके राशि से सप्तम भाव में गोचर करेंगे, इसलिए 7 तारीख के बाद आपके जीवन साथी के साथ मतभेद होंगे। वैवाहिक जीवन में कलह हो सकता है। गुस्से में आप उत्तेजित होने के कारण झगड़े बढ़ सकते हैं। साझेदारी में व्यापार के लिए अच्छे प्रस्ताव प्राप्त होंगे। जमीन जायदाद से संबंधित विवाद हो सकते हैं। शुक्रदेव लगभग संपूर्ण अप्रैल में आपके राशि से सप्तम भाव में गोचर करेंगे। वैवाहिक जीवन में कलह होगा। अविवाहितों के लिए विवाह के अच्छे प्रस्ताव प्राप्त होंगे। साझेदारी में आप व्यापार शुरू कर सकते हैं। विवाद सुलझाने के लिए या समझौते करने के लिए आप कोशिश करते रहेंगे। इस तरह से सभी ग्रहों के गोचर फल आपको प्राप्त होंगे। लेकिन आपको राशिफल में बताए शुभ फल कब मिलेंगे और अशुभ फलों के चलते कब सतर्क रहना है, इसके लिए अप्रैल में आपके लिए शुभ और अशुभ दिन कौन से रहेंगे, इसे भी आप नोट कर लीजिए। अप्रैल में 5 से 9, 12 से 14, 17, 18 और 23 से 26 तारीख आपके लिए शुभ रहेगी। 10, 11 और 27 से 29 तारीख आपके लिए अशुभ रहेगी। कुछ इसी तरह से अप्रैल 2022 में आपका अनुभव रहेगा।
अभी के लिए इतना ही। RightView Astro चैनल देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए। धन्यवाद।